नमस्कार, मैं खुशवानी, Bihari news में आपका स्वागत है। क्या आपको पता है कि स्त्रियां भी पिंडदान कर सकती हैं? अगर नहीं तो आप धर्म अध्यात्म से जुड़ी हुई इसी तरह की कई अन्य तथ्यों के लिए पगडंडिया चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर धर्म और अध्यात्म से जुड़ी हुई खबरें प्रसारित की जाती हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलिए एक नज़र डालते हैं सुर्खियों पर। बिहार में यहाँ लगेगा आठ सौ एकड़ में उद्योग, दो सौ पचास एकड़ में बनेगा फूड पार्क। पहली बार बिहार से रवाना होगी स्वदेश दर्शन पर्यटक ट्रेन। पितृपक्ष मेले के लिए अब नहीं बनेगा वी I P पास। अब घर बैठे ऐसे मंगाए जमीन का नक्शा। इन जिलों में बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार में यहां लगेगा आठ सौ एकड़ में उद्योग, दो सौ पचास एकड़ में बनेगा फूड पार्क। बिहार में उद्योग को बढ़ावा देने के लिए सरकार हर संभव प्रयास कर रही है। इसी कड़ी में अगले वर्ष दो हज़ार तेईस तक Muzaffarpur जिले में औद्योगिकीकरण की रफ्तार और तेज हो जाएगी। आपको बता दें कि Muzaffarpur के मोतीपुर प्रखंड में चार इथेनॉल प्लांट पर काम चल रहा है। उद्योग विभाग के प्रधान सचिव संदीप पौंड्रिक खुद प्रदेश में इथेनॉल प्लांट के निर्माण की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। प्रधान सचिव ने अपने ट्विटर अकाउंट पर इन इथेनॉल प्लांट की जानकारी साझा करते हुए लिखा कि प्रदेश के कई इथेनॉल प्लांट पर काम चल रहा है। Muzaffarpur में इस इथेनॉल प्लांट का काम पूरा हो जाएगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मोतीपुर में आठ सौ एकड़ में उद्योग लगाने की योजना है। इसके साथ ही दो सौ पचास एकड़ जमीन में फूड पार्क के लिए मास्टर प्लान तैयार किया जा रहा है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे कुमारी राधा की। कुमारी राधा एक प्रसिद्ध हिंदी और मगही कवयित्री थी। कुमारी राधा का जन्म सात सितंबर यानी आज ही के दिन उन्नीस सौ छत्तीस को बिहार के supaul जिले के जीवाजपुर गांव में हुआ था। वह पांच बच्चों के परिवार में दूसरी बेटी थी। उनके पिता डॉक्टर लक्ष्मी प्रसाद और उनकी मां इंदिरा देवी थी। उन्होंने अपनी प्राथमिक शिक्षा गाँव से की और उन्होंने उन्नीस सौ छियासठ में पटना विश्वविद्यालय से बी ए ऑनर्स व श्रम रोजगार विभाग से विभागीय पत्रिका श्रमिक की सहायक संपादक थी। उनके द्वारा लिखी गई कविता संग्रह में सरयू कक्षाड़ों की हिरनी, गुलमोहर प्रश्न, अधरतिया के बांसुरी और शकुंतला शामिल है। पहली बार बिहार से रवाना होगी स्वदेश दर्शक पर्यटन ट्रेन। टूर का प्लान कर रहे रेल यात्रियों के लिए अहम जानकारी है। दरअसल बिहार से पहली बार स्वदेश दर्शन यात्रा की योजना के तहत स्वदेश दर्शन पर्यटन ट्रेन रवाना की जाएगी। आपको बताते चले कि I R C T C दस अक्टूबर से शिरडी और पांच ज्योतिर्लिंग का दर्शन कराएगा। यह पर्यटन ट्रेन दुर्गा पूजा के बाद अक्टूबर महीने की दस तारीख को दरभंगा से खुलेगी और Muzaffarpur व पाटलिपुत्रा जंक्शन पर रुकते हुए अपने गंतव्य स्थल पर रुकेगी और दस दिनों की यात्रा में महाकालेश्वर और ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग, श्री नागेश्वर ज्योतिर्लिंग व श्री द्वारकाधीश मंदिर, सोमनाथ ज्योतिर्लिंग, शिरडी, श्री त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग और शनि शिंगणापुर मंदिर का दर्शन कराते हुए दीपावली से पहले बीस अक्टूबर को वापस दरभंगा पहुंचेगी। आपको बताते चले कि इस पैकेज के अंतर्गत स्लीपर के लिए प्रत्येक यात्री को अठारह हजार चार सौ पचास रुपये तो वहीं थर्ड ए सी के लिए उनतीस हजार छह सौ बीस रुपये शुल्क है। बुकिंग के लिए आप I R C T C की website W W dot I R C T C tourism dot com पर जा सकते हैं। सी सी आर एच ने मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट के बाईस रिक्तियों के लिए निकाली अधिसूचना। Central Council for Research in Homeopathy C C R H New Delhi ने मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के कुल मिलाकर बाईस रिक्तियों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात की जाए तो आवेदक को मेडिकल लेबोरेटरी साइंस में बैचलर डिग्री पास होने के साथ ही दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस भी होना जरूरी है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इस वैकेंसी नोटिस से जुड़ी हुई समस्त जरूरी जानकारी और आवेदन करने के लिए इसी वीडियो के इसी पेज पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वेब लिंक पर जरूर क्लिक करें। आवेदन करने की अंतिम तारीख तीस सितंबर दो हज़ार बाईस तक है। विस्तृत जानकारी के लिए आप official website W W dot C E R H India dot N I C dot in पर जाकर चेक कर सकते हैं। अब घर बैठे ऐसे मंगाए जमीन का नक्शा। अब आपको घर बैठे ही आपकी जमीन का नक्शा मिल जाएगा। ऐसा करने वाला बिहार देश का पहला राज्य हो गया है। आपको बता दें कि बिहार सरकार ने नक्शा लेने के लिए नई व्यवस्था लागू की है। दरअसल बीते दिन मंगलवार को राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री आलोक कुमार मेहता ने इसकी विधिवत शुरुआत की है, जिसके बाद अब बिहार के गाँव, मौजों और कस्बों का नक्शा ऑनलाइन मंगाया जा सकता है। इसके लिए आपको राजस्व मानचित्र को ऑनलाइन मंगाने के लिए निदेशालय के website D I R S dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर डोर स्टेप डिलीवरी आइकन पर क्लिक करना होगा। एक शीट का नक्शा ऑनलाइन मंगाने के लिए आपको दो सौ पचासी रुपये का भुगतान करना होगा। बिहार सरकार ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार दो तीन से ही नहीं दिया उपयोगिता प्रमाण पत्र। राज्य सरकार के अलग अलग विभागों द्वारा उपयोगिता प्रमाण पत्र नहीं जमा किए जाने को लेकर पटना हाईकोर्ट में सुनवाई की गई। याचिकाकर्ता के अधिवक्ता का कहना है कि लगभग एक लाख बारह हजार करोड़ की राशि का उपयोगिता प्रमाण पत्र नहीं दायर किया गया है। ये आंकड़े दो हज़ार दो से इकतीस अगस्त दो हज़ार बाईस तक का है। वहीं कोर्ट ने अकाउंटेंट जनरल को हलफनामा दायर कर जवाब मांगा था कि उन्होंने इस मामले में अपनी शक्तियों का प्रयोग क्यों नहीं किया। बीते दिन की गई सुनवाई में कोर्ट ने अब राज्य सरकार के मुख्य सचिव को भी व्यक्तिगत रूप से हलफनामा दायर कर बताने को कहा है कि विभिन्न विभागों द्वारा दो हज़ार तीन चार से दो हज़ार बीस इक्कीस तक उपयोगिता प्रमाण पत्र नहीं जमा करने पर क्या कार्रवाई की। इस मामले पर अब चार सप्ताह बाद सुनवाई की जाएगी। आपको बताते चले कि उपयोगिता प्रमाण पत्र में राज्य सरकार को अलग अलग विभागों का अपने खर्च का ब्यौरा देना होता है, जो कि बिहार सरकार ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार तीन चार से ही नहीं दिया है।
शराब की बोतलों से चूड़ी निर्माण पर भाजपा ने नीतीश सरकार को घेरा। राज्य में शराब की बोतलों से चूड़ियां बनाने को लेकर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने बड़ा हमला बोला है। दरअसल बिहार में शराब की जब्ती होने के बाद क्रश किए गए बोतलों से चूड़ियां बनाने की पहल राज्य सरकार द्वारा की गई है। उद्योग लगाने के लिए जीविका दीदियों को इसके लिए एक करोड़ की राशि भी उपलब्ध कराई गई है। इस बीच संजय जायसवाल ने नीतीश सरकार पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार करोड़ों रुपए की लागत से बिहार में शराब की बोतलों से चूड़ी निर्माण की फैक्ट्री लगाएंगे। अब चूड़ी निर्माण के लिए बोतलों की अनवरत जरूरत होगी, यानी इसके लिए मुख्यमंत्री और उनका पूरा उत्पाद विभाग बिहार में शराब की दस में से नौ खेप पार कराएंगे और एक पकड़ेंगे। गंगा एक्सप्रेसवे पर पेवर ब्लॉक का काम हुआ शुरू। मुंबई की मरीन ड्राइव के तर्ज पर बनी जे पी गंगा पथ या गंगा एक्सप्रेसवे पर लोगों को सुबह या शाम टहलने और गंगा किनारे ढलती शाम का लुत्फ उठाने के लिए अच्छी व्यवस्था की जा रही है। राजधानी वासियों को यहां सड़क के दोनों ओर लगभग पाँच किलोमीटर में पेवर ब्लॉक लगाया जाएगा ताकि लोग यहां मॉर्निंग या इवनिंग वॉक कर सके। पेवर ब्लॉक लगाने के पहले दोनों ओर मिट्टी की भराई भी शुरू कर दी गई है। वर्तमान समय में गंगा एक्सप्रेसवे साढ़े सात किलोमीटर तक बनकर तैयार है, जिस पर वाहनों का आवागमन हो रहा है। शेष सड़क एलिवेटेड है। जानकारी के मुताबिक पेवर ब्लॉक बाढ़ की संभावित खतरों को देखते हुए नहीं लगाया गया था। बिहार म्यूजियम में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। बिहार में कई दर्शनीय, ऐतिहासिक और तीर्थ स्थल मौजूद हैं जो कि आपके बिहार पर्यटन को यादगार बना सकते हैं। उन्हीं में से एक है बिहार म्यूजियम। बिहार संग्रहालय राजधानी पटना स्थित एक संग्रहालय है। यह अगस्त दो हज़ार पंद्रह में आंशिक रूप से खोला गया था। दो हज़ार पंद्रह में बच्चों का संग्रहालय, मुख्य प्रवेश क्षेत्र और एक अभिविन्यास थिएटर जनता के लिए खोला गया था। बाद में अक्टूबर दो हज़ार सत्रह में शेष दीर्घाओं को भी खोला गया। पटना संग्रहालय में सौ से अधिक कलाकृतियों को यहां स्थानांतरित किया गया था। यह बिहार राज्य के लिए एक ऐतिहासिक संग्रहालय के रूप में योजनाबद्ध था। यह म्यूजियम पटना के बेली रोड में स्थित है। मनरेगा में बिहार के बारह करोड़ वर्क डे की मांग को लगा बड़ा झटका। मनरेगा में बिहार सरकार की डिमांड को केंद्र सरकार ने झटका दिया है। दरअसल मनरेगा के अंतर्गत नीतीश सरकार ने केंद्र से बारह करोड़ वर्क डे यानी मानव दिवस की मांग की थी, लेकिन केंद्र सरकार ने महज ढाई करोड़ वर्क डे की मंजूरी देकर नीतीश सरकार को बड़ा झटका दिया है। हालांकि केंद्र सरकार ने आश्वासन दिया है कि अगले दो महीने के भीतर और भी अतिरिक्त वर्क डे की मंजूरी दी जाएगी। नीतीश सरकार ने वित्तीय वर्ष दो हजार बाईस तेईस के लिए शुरुआत में ही पच्चीस करोड़ वर्क डे का प्रस्ताव दिया था, पर पंद्रह करोड़ की ही स्वीकृति मिली। तब केंद्र सरकार ने यह कहा था कि पंद्रह करोड़ के लक्ष्य को पूरा करें, बाद में इसे बढ़ा दिया जाएगा।
पितृपक्ष मेले के लिए अब नहीं बनेगा वी I P पास। पितृपक्ष के मेले के शुभारंभ में अब महज चंद दिन शेष रह गए हैं। इस बीच एक सूचना निकलकर सामने आई है जिसमें कहा गया है कि इस बार पितृपक्ष मेले के दौरान वी I P पास नहीं दिया जाना चाहिए। दरअसल एक बैठक में मौजूद कुछ सदस्यों द्वारा बताया गया कि मेला क्षेत्र के भीड़ भाड़ वाले जगहों पर जब भी वी I P पास वाली गाड़ियां आती हैं तो ऐसे में तीर्थयात्रियों को परेशानी होती है। ऐसे में पिंडदानियों को कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए, इसलिए खचाखच भीड़ वाले प्रतिबंधित क्षेत्रों में वी I P पास की व्यवस्था को हटाना चाहिए। आपको बताते चले कि विष्णुपद मंदिर के आसपास का क्षेत्र प्रतिबंधित रहता है मेले के दौरान। ऐसे में आम लोगों को भी यहां पैदल ही आना पड़ता है, लेकिन वी I P लोगों की गाड़ियों को पास दिया जाता था, जिससे आम लोगों को भी इससे नाराजगी थी। शिक्षक अभ्यर्थियों को अविलंब करे रिहा, नहीं तो महाआंदोलन की चेतावनी। बिहार की राजधानी पटना में शिक्षक अभ्यर्थियों का प्रदर्शन लगातार जारी है। बीते दिन बिहार की राजधानी पटना के जनशक्ति भवन में सैकड़ों शिक्षक अभ्यर्थियों ने धरना प्रदर्शन किया और बिहार की सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। शिक्षक अभ्यर्थियों का कहना है कि यह सरकार जो ए टू जेड की सरकार होने का दावा करती है और अल्पसंख्यकों को साथ लेकर के सत्ता में आई है, वह सत्ता में आते ही प्रदेश के शिक्षक अभ्यर्थियों को गुमराह करने लगी है। उन्होंने कहा कि जल्द से जल्द यदि सातवें चरण की नियोजन प्रक्रिया शुरू नहीं की गई तो दो हज़ार पच्चीस के चुनाव में यह सत्ताधारी दल दस सीटों पर सिमट कर रह जाएंगी, क्योंकि प्रदेश में जितने शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनके परिवारों को अगर जोड़ा जाए तो एक करोड़ से अधिक वोट बनता है। साथ ही अभ्यर्थियों को जो जबरन जेल में डाला गया है, अगर उन्हें अविलंब रिहा नहीं किया गया तो शिक्षक अभ्यर्थी महाआंदोलन करेंगे। दरभंगा एम्स के निर्माण का रास्ता हुआ साफ। दरभंगा एम्स के निर्माण का रास्ता साफ हो गया। जी हां, आपको बता दें कि दरभंगा जिलाधिकारी के कार्यालय कक्ष में डी एम राजीव रोशन की मौजूदगी में डी एम सी एच के प्राचार्य कृपानाथ मिश्र एवं अधीक्षक हरिशंकर मिश्रा के द्वारा भारतीय गैर न्यायिक स्टाम्प पेपर पर हस्ताक्षर कर एम्स के कार्यपालक निदेशक डॉक्टर माधवानंद कर को प्रथम चरण की इक्यासी एकड़ नौ डेसिमल छह सौ पचास वर्ग कड़ी भूमि का हस्तांतरण किया गया। एम्स की ओर से डॉक्टर माधवानंद कर ने भारतीय गैर न्यायिक स्टाम्प पेपर पर हस्ताक्षर कर इसे ग्रहण किया। इन जिलों में बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी। बिहार में एक बार फिर से बारिश का सिलसिला शुरू है। इस दौरान राज्य के अधिकतर जिलों में बारिश की स्थिति बनी हुई है। आज सुबह से ही राजधानी पटना सहित राज्य के अलग अलग हिस्सों में बारिश का माहौल देखने को मिलेगा। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक आज पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, siwan, saran, पटना, भोजपुर, बक्सर, kaimur, rohtas, औरंगाबाद, अरवल, गया, jehanabad, Nalanda, nawada, Sheikhpura, lakhisarai, बेगूसराय, samastipur, vaishali, Muzaffarpur जिले में बारिश और वज्रपात की आशंका जताई गई है। आपको बताते चले कि मौसम विभाग ने मौसमी परिस्थितियों को देखते हुए जो पूर्वानुमान जारी किया है उसमें कहा गया है कि पूरे सितंबर महीने बारिश का सिलसिला जारी रहेगा, जो अक्टूबर के मध्य तक देखने को मिल सकता है।
पश्चिम बंगाल और बिहार यू पी के बीच चलेंगी चार स्पेशल पूजा ट्रेन। दुर्गा पूजा इसी महीने की छब्बीस तारीख से शुरू होने जा रही है। दुर्गा पूजा के अवसर पर रेल प्रशासन भी यात्रियों की संभावित भीड़ का आकलन करते हुए दो जोड़ी स्पेशल ट्रेन चलाने जा रही है। ये ट्रेन हावड़ा और रक्सौल तथा सियालदह और गोरखपुर के बीच पूजा स्पेशल के रूप में चलाई जाएगी। आसनसोल रेलवे मंडल के मुख्य रेलवे सूचना जनसंपर्क पदाधिकारी अमिताभ चक्रवर्ती ने बताया कि पहली ट्रेन हावड़ा और रक्सौल के बीच चलाई जाएगी। हावड़ा रक्सौल पूजा स्पेशल गाड़ी संख्या जीरो तीन जीरो चार तीन अब दिनांक एक अक्टूबर से उनतीस अक्टूबर के बीच पांच फेरा चलाई जाएंगी। हालांकि यह संक्षिप्त जानकारी है, विस्तृत जानकारी के लिए आप I R C T C की आधिकारिक वेबसाइट पर जरूर विजिट करें। नवोदय विद्यालय में पढ़ने के इच्छुक विद्यार्थियों के लिए अहम सूचना। नवोदय विद्यालय में पढ़ने के इच्छुक विद्यार्थियों के लिए अहम सूचना है। नवोदय विद्यालय समिति ने सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए जवाहर नवोदय विद्यालय में कक्षा नौवीं के एडमिशन के लिए आवेदन फॉर्म जारी कर दिया है। जो भी अभिभावक अपने बच्चे का नामांकन नवोदय विद्यालय में चाहते हैं वे जवाहर नवोदय की आधिकारिक website N V S admission class nine dot in के माध्यम से जे एन वी कक्षा नौवीं एडमिशन के लिए आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। आवेदन की प्रक्रिया पाँच सितंबर दो हज़ार बाईस से शुरू हो चुकी है। जे एन वी एस टी कक्षा नौवीं एडमिशन के लिए आवेदन फॉर्म भरने की आखिरी तारीख पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस है। डाक विभाग बिहार में खोलेगा सैकड़ों पोस्ट ऑफिस। भारतीय डाक विभाग बिहार में चार सौ नए पोस्ट ऑफिस खोलने की बात कही है। दरअसल सरकार चाहती है कि लोगों को उनके घर के पाँच किलोमीटर के दायरे में ही सारी बैंकिंग और वित्तीय सेवाएं उपलब्ध हो सके। इसी कारण और नए डाकघर स्थापित किए जा रहे हैं। इससे दूर दराज के लोगों को भी बेहतर सेवाएं मिल पाएंगी। साथ ही सरकारी नौकरी में रोजगार के अवसर भी मिलेंगे। लोग लोगों को सरकारी योजनाओं का भी लाभ आसानी से मिल पाएगा। इसी के साथ आपको बताते चले कि पोस्टल विभाग ने देश भर में करीबन अंठानवे हजार से ज़्यादा पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू की है। इसमें दसवीं से लेकर स्नातक तक के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की आखिरी तारीख तेईस सितंबर है। आर सी पी सिंह का नाम सुनकर भड़क गए नीतीश कुमार। एक समय था जब कहा जाता था कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अधिकतर विभागीय फैसले आर सी पी सिंह ही लेते थे और अब एक ऐसा समय है जब आर सी पी सिंह का नाम लेते ही मुख्यमंत्री भड़क जाते हैं। दरअसल बीते दिन आर सी पी सिंह से जुड़े सवाल पर नीतीश कुमार ने कहा कि हमने जिसको बनाया वो ही अब बोलने लगा है। नीतीश कुमार ने कहा कि उसको राजनीति में कौन लाया था, आई ए एस था, उसे अपना प्राइवेट सेक्रेटरी बनाया, पार्टी में उसे अपनी कुर्सी दे दिया, लेकिन वो बी जे पी के हाथ में चले गए। नीतीश कुमार ने कहा कि कौन क्या बोलता है हमें इससे कोई मतलब नहीं है, आप लोगों को उस आदमी को लेकर हमसे सवाल भी नहीं करना चाहिए। भाजपा का कटाक्ष, विपक्षी एकता का नीतीश का सपना नहीं होगा पूरा।
विपक्षी एकता को एकजुट करने की कोशिश में नीतीश कुमार पिछले दो दिन से दिल्ली दौरे पर हैं। वहीं विभिन्न दलों के नेताओं से मुलाकात कर रहे नीतीश कुमार पर कटाक्ष करते हुए सुशील मोदी ने कहा कि नीतीश का सपना साकार नहीं होगा। लंबे अरसे तक नीतीश के खास मित्रों में शामिल रहे सुशील मोदी ने बीते दिन कहा कि नीतीश कुमार लाख प्रयास कर लें, लेकिन वे लोगों को एक नहीं कर पाएंगे। भाजपा के राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने कहा कि अधिकांश राज्य में हमारी सरकार है, प्रधानमंत्री की लोकप्रियता बढ़ती जा रही है, ये लाख प्रयास कर लें लेकिन लोगों को एक नहीं कर पाएंगे। मीडिया में बने रहने के लिए ये राजनीतिक पर्यटन पर निकले हैं। विपक्षी एकता को लेकर केजरीवाल से मिले नीतीश कुमार। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिल्ली दौरे पर हैं। सोमवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और भूतपूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा के पुत्र कुमार स्वामी से मुलाकात की। वहीं बीते मंगलवार को नीतीश कुमार ने अरविंद केजरीवाल से मुलाकात की। मुलाकात करने के बाद बीजेपी पर निशाना साधते हुए केजरीवाल ने बिना बोले नीतीश कुमार को अपना समर्थन जता दिया। उन्होंने ट्वीट कर बताया कि बिहार के मुख्यमंत्री के साथ शिक्षा एवं स्वास्थ्य के अलावा ऑपरेशन लोटस, खुले आम एम एल ए की खरीद फरोख्त करके जनता द्वारा चुनी सरकारों को गिराना, भाजपा सरकारों का बढ़ता निरंकुश भ्रष्टाचार, महंगाई और बेरोजगारी पर चर्चा हुई। भाजपा ने नीतीश को बताया दिन कट्टू। सीएम नीतीश कुमार के दिल्ली दौरे को लेकर भाजपा लगातार हमलावर है। इसी कड़ी में बिहार विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी ने नीतीश कुमार को सुनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी और सीएम को काफी कुछ कह दिया। सम्राट चौधरी ने नीतीश कुमार को दिन कट्टू बता दिया। विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष और भाजपा नेता सम्राट चौधरी ने कहा कि पलटू कुमार अपने शासनकाल के अंतिम दौर में है, जिसके चलते कभी राजगीर तो कभी दिल्ली में दिन काट रहे हैं। प्रधानमंत्री बनने की हसरत पाल बैठे देश के पलटू मुख्यमंत्री को उनके ही सहयोगियों की ओर से भाव नहीं मिल रहा है। विपक्षी एकजुटता के नाम पर दिल्ली में बिहार का पैसा बर्बाद करने के लिए तीन दिन तक डेरा डालने वाले मुख्यमंत्री की भारी फजीहत हो गई है। विपक्षी पार्टियों के नेताओं ने नीतीश कुमार की गलतफहमी दूर कर दी है। राजद ने कहा, लोगों ने अंग्रेजों को भगा दिया, अब रंगरेजों को भी भगा देंगे। राजद प्रवक्ता सह बिहार विरासत विकास समिति के सभापति भाई वीरेंद्र ने बड़ा बयान दिया है। भाजपा को रंगरेज बताते हुए उन्होंने कहा कि जब अंग्रेजों को देश की जनता ने भगा दिया तो रंगरेजों को चुटकी बजाकर देश के लोग भगा देंगे। वहीं भाई वीरेंद्र ने कहा कि देश की सत्ता पर नाथूराम गोडसे के खानदान के लोग काबिज हैं। देश आर्थिक गुलामी की ओर बढ़ रहा है, इसलिए बिहार का ही कोई नेता पीएम बने। शायराना अंदाज में पीएम मोदी पर तंज कसते हुए राजद नेता गाना गाकर अलग अंदाज में हमला बोला है। उन्होंने कहा कि अभी तक बिहार का कोई नेता प्रधानमंत्री नहीं बना है, इसलिए इस बार हम लोग चाहते हैं कि बिहार का ही कोई नेता देश का प्रधानमंत्री बने और इसके लिए विपक्ष के नेताओं की बातचीत चल रही है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भाप से चलने वाला पहला जहाज एंटरप्राइज अठारह सौ पच्चीस में कोलकाता पहुंचा। देश में पहली बार आधिकारिक रूप से हिंदू विधवा का विवाह अठारह सौ छप्पन में कराया गया। भारत ने उन्नीस सौ पचानवे में संचार उपग्रह इनसेट टू सी का प्रक्षेपण किया। हरियाणा के मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने दो हज़ार आठ में चंद्रमोहन को मुख्यमंत्री पद से बर्खास्त किया और भारतीय गोल्फर जीव मिल्खा सिंह ने जापान टूर का खिताब जीता। भारतीय क्रांतिकारी जतिंद्र नाथ मुखर्जी का जन्म अठारह सौ उनासी में हुआ था। आधुनिक भारतीय संस्कृति और समाजशास्त्र के विख्यात विद्वान राधा कमल मुखर्जी का जन्म अठारह सौ नवासी में हुआ। एक भारतीय राजनेता अर्जुन राम मेघवाल का जन्म उन्नीस सौ चौवन में हुआ। भारत के पांचवें राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद की पत्नी बेगम आबिदा अहमद का निधन दो हज़ार तीन में हुआ। भारतीय अभिनेता, हास्य कलाकार, राजनीतिक व्यंग्यकार, नाटककार, फिल्म निर्देशक चो रामास्वामी का निधन दो हज़ार सोलह में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे श्रमिकों को मिलने वाले आर्थिक लाभ के बारे में। सोशल मीडिया पर कई तरह की सूचनाएं वायरल होती हैं, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे श्रमिकों को मिलने वाले एक लाख पचपन हजार रुपए के बारे में। दरअसल पी आई बी फैक्ट check के एक ट्वीट में कहा गया कि सोशल मीडिया पर एक वायरल मैसेज में दावा किया जा रहा है कि उन्नीस सौ बीस दो हज़ार इक्कीस के बीच काम करने वाले श्रमिकों को श्रम एवं रोजगार मंत्रालय की तरफ से एक लाख पचपन हजार का लाभ दिया जा रहा है, जो कि बिल्कुल गलत है। पी आई बी के द्वारा कहा गया है कि यह मैसेज फर्जी है, लेबर मिनिस्ट्री द्वारा ऐसी कोई घोषणा नहीं की गई है।
बिहार में मिले कोविड उन्नीस के सौ से भी कम मामले। बिहार में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर नब्बे कोरोना के मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या छह सौ इकसठ पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया, अरवल और बेगूसराय में एक, भागलपुर में सत्रह, भोजपुर में एक, दरभंगा में चार, jehanabad में पाँच, katihar में दो, munger और Nalanda में एक, patna में सबसे अधिक चालीस मामलों की पुष्टि हुई है। rohtas और saharsa में दो, saran और Shiekhpura में एक, sitamarhi, siwan में दो, supaul में एक और vaishali में छह मामलों की पुष्टि हुई है। वहीं एक ऐसे मरीज की रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव आई है जो दूसरे राज्य के हैं, लेकिन कोरोना सैंपल बिहार में कलेक्ट किया गया है। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख चौबीस हजार छह सौ छियानवे सैंपल की जांच की गई है। इस दौरान एक सौ छियालीस मरीज ठीक होकर घर भी वापस लौटे हैं।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब में कमेंट सेक्शन में लिखकर दिया था। जिन्होंने पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रामनवमी मांझी, टिम्पी कुमारी, प्रभात कुमार, कुमारी शालिनी, संतोष कुमार ठाकुर, बिरवल कुमार, श्याम नंदन चौधरी, अनिल वर्मा, राजीव कुमार, इंद्रदेव कुमार और आलोक सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है कि क्या नीतीश कुमार लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के लिए विपक्षी दलों को भाजपा के खिलाफ एकजुट करने में सफल हो पाएंगे? अपना जवाब है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही। बिहार की तमाम खबर के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।